चल लएए इसकी चैन खीचनो और जब आतर के कोई पूँचेगा टीटी वगएरा तो कह देंगे इस गुड़े में खीची है अब बोले कि हम सब तो चार पाँच लोग है ये विचारा अकेला है हमारी बात मानेंगे लोग इसकी थोड़ी मानें लेगे तो अचानक से क्या किया वो लड़के बोले भाया जेन मत खीचना क्योंकि यहां पे जुर्माना लेखा है पांसु रुपे जुर्माना पड़ेगा रुपे कौन भरेगा तो एकदम से चारों लड़के बोले परिशान की हो रहे हम तुम इतने ओर बिलके पैसे जोड़ लेगे जवाब दिया कि एक काम करो पहले पैसे जोड़ लो उसके बाद में चैन खीचना मत आज गया गया देखो मताओं पैसे जोड़े चारों लड़कों ने पान-पान-पान-पान-पान-पान-पान-पान-पान-पान-पान-पान-पान-पान-पान-पान-पान-पान-पान-पान-पान-पान-पान-पान-पान-पान-पान-पान-पान-पान-पान-पान-पान-पान-पान-पान-पान-पान-पान-पान-पान-पान-पान-पान- हाथ जोड़ता रहा भईया ना करो नहीं पाल पाल और जैसे ही चैन खीची एकदम से टीटी आ गया किसने चैन खीची तो एकदम से लड़कों ने इसारा किया भईया भईया इस बूड़े ने खीची इस बूड़े ने खीची एकदम से टीटी बूरें के पास आया बोला क्यों इतने बरत हो गए हो फिर भी तुमें आकल नहीं है चलती गाड़ी में चेट खीचरें बिना किसी वात के क्यों ऐसा तुमने किया एकदम से बूरा बिचावा आदमी बड़ा ही कम भी बोला महराज हम क्या करते हैं हमारी जेब में 2000 रुपय थे चारो लड़कों ने छिन लिये अब बता हम गरीब आदमी हमारे पास 2000 रुपय थे वो इनों ने छिन लिये यह यह बड़ा वाला लड़का इसकी जेब में है और तुमको नहीं लगता तुम इसकी जेब चिक कर लो टीटी ने सोचा बात तो सही है, चलो देखते हैं, बड़े लड़के को बुलाया, काचल अपनी जेव चिक करा, जेव चिक करा आए गए तो वही है, दो एजार रुपया निकले, पांच पांच सव पे तो ए सव सव की दस नोटे, दो हजार रुपय तो बुढ़े को मिल गए और टीटी ने चारों लड़कों को गिरफतार कर लिया, और जब अगले स्टेशन पे गाड़ी रुकी, और जब चारों को टीटी ले जा रहा था, तो बुढ़े की तरफ हो चारों लड़के ऐसे देख रहे थे बिलकुल घूर घूर के, तो बुढ़े ने एक दम बालों प लड़के, लड़के, इससे लड़के, उससे लड़के, जो सांत ना रहे है, वहीं लड़के, नमासा आरे है, चक्क्रवडर.